Hello students, आपके सामने ये एक question है, इस question में A vector आपको given है और 37 B vector भी दे रखा है और आपको ये दे रखा है vector triple product की form में जो कि इसके equal है Then what is the value of, इसकी value हमें निकाल लिए हैं सबसे पहले ये जो vector triple product है हम इसको solve करते हैं तो ये कुछ ऐसे लिखा है A cross B cross C तो इसको expand कैसे करते हैं, जरा ध्यान से देखना पहले इसका इसके साथ dot product हो जाएगा तो A dot A और ये जो B vector है इसको हम बाहर रखेंगे फिर minus A dot B A dot B और बाहर हम किसको रखेंगे? A vector को रखेंगे ये समझ में आगया होगा अब आप खुद देखो कि A vector आपको question में I cap minus J cap plus K cap दे रखा है तो A vector dot A vector होता है A vector के mod का square और बाहर है B vector और ये है A dot B बाहर है A vector तो पहले तो आप क्या करो? इस mod का, इस vector का mod निकालो जो की root 3 आ गया और इसका square निकालो तो ये 3 आ गया तो इसका मतलब ये हो गया कि मुझे यहाँ पर 3 रखना है तो मैं 3 रख देता हूँ साथ मैं B vector अब मुझे A dot B रखना है मतलब A vector का dot product B vector के साथ करना है A vector है I cap minus J cap plus K cap और B vector हमारे पास है I cap plus 2 J cap minus K cap इसको अगर हम solve करें आप खुद भी solve करके दिखोगे तो ये तो आ गया 1 इससे आ गया minus 2 इससे आ गया minus 1 तो यहाँ से हमें minus 2 मिल रहा है तो ये clear हो गया होगा तो अगर मैं यहाँ पर minus 2 रखूँ इसकी जगा पर minus 2 रखूँ अलरी minus है तो यह हो जाएगा plus 2 A vector यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको अब हमें यहाँ पर क्या करना है जो B vector है उसकी value पुट कर देते हैं जो कि ये है तो यह हमारे पास हो जाएगा I cap plus 2 J cap minus K cap और A vector की value हम पुट कर देते हैं I cap minus J cap plus K cap अब simplify करेंगे इसको अंदर एक एक से multiply होगा तो यह हो जाएगा 3 I cap 6 J cap minus 3 K cap अंदर multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 2 I cap minus 2 J cap plus 2 K cap 3 I cap plus 2 I cap हो गया 5 I cap 6 J cap minus 2 J cap यह हो गया plus 4 J cap minus 3 K cap plus 2 K cap हो जाएगा minus K cap यह समझ में आगे हो तो finally मुझे A cross B cross A जो है इसका answer मिल गया यह है 5 I cap plus 4 J cap minus K cap पर यह जो इस vector triple product है question के according यह alpha I cap minus beta J cap plus gamma K cap के equal है तो जो हमारा answer निकला है और जो question में दिया है दोनों को compare करके alpha की value 5 निकल रही है beta की value minus 4 निकल रही है और gamma की value minus 1 निकल रही है और हमें इन तीनों को add करने के लिए कहा है तो अगर मैं इन तीनों को add कर रहूं तो आप खुद देख सकते हो answer कितना आ गया हमारा 0 आ गया तो अगर option पचाएं तो option में तो कोई भी answer हमारे इस answer से match नहीं कर रहा तो यहाँ पर options नहीं दे रखी है तो सही answer correct answer क्या है यहाँ पर 0 तो इस तरीके से बच्चों यह वाला question हमने यहाँ पर completely solve कर लिया है